हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन पढ़ेंगे MEASUREMENT और देखते हैं कि कौन सी मेज़र लेंथ मतलब आपको ज़्यादा है। अब देखो यहाँ आपको क्या दे रखा है, बहुत सारी पेंसिल्स दे रखी है। अब आपको इसमें से पहचानना है कि कौन लॉन्ग है, कौन शॉर्ट है, कौन बड़ी है, कौन छोटी है। आई बात समझ में? देखो यहाँ पे ये क्या बोल रखा है, these are my pencils, they have different length. यहाँ पे क्या है, पेंसिल्स है और उन पेंसिल्स की लेंथ क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, मतलब वो पेंसिल सारी क्या है, अलग अलग है। अब देखो यहाँ पे ये रेड कलर की पेंसिल की लेंथ अलग है, ब्लू कलर की पेंसिल की लेंथ अलग है, यहाँ पे और अलग है, ग्रीन की भी अलग है, ये छोटी है, ये वाली ग्रीन बड़ी है, लॉन्गेस्ट है, ये शॉर्टेस्ट है। आई समझ में? अब देखो ये क्या बोल रहा है, these are long. देखो ये क्या है, लॉन्ग है, मतलब क्या है ये लंबी पेंसिल से, क्या है ये लॉन्ग पेंसिल है। अब ये क्या है, एंड these are short. अब ये सारी पेंसिल्स क्या है, शॉर्ट है, क्या है ये शॉर्ट है। अब देखो यहाँ क्या है, the yellow pencil is longer than the blue one. यहाँ पे क्या है, आपको बताना है कि कौन सी कलर की पेंसिल कितनी लंबी है। तो देखो यहाँ पे जो येलो कलर की पेंसिल है ये किससे लंबी है, किससे लंबी है, ब्लू कलर की पेंसिल से। किससे लंबी है, ब्लू कलर की पेंसिल से। अब देखो यहाँ क्या है, but it is shorter than the green one. लेकिन यहाँ पे जो ये येलो पेंसिल है, यहाँ ये येलो पेंसिल क्या थी, यहाँ पे बड़ी थी, और ये यहाँ येलो पेंसिल क्या है, छोटी है। किससे छोटी है, ग्रीन पेंसिल से। आया आपको समझ में? अब जैसे देखो यहाँ पे क्या है, ए बी सी, कितनी पेंसिल्स है यहाँ पे, थ्री पेंसिल्स है, और तीनों के नाम क्या रख दिए, ब्लू वाली पेंसिल का ए नाम है, ऑरेंज वाली पेंसिल का बी नाम है, ग्रीन वाली पेंसिल का सी नाम है। अब आपको बताना है यहाँ पे सबसे लॉन्गेस्ट पेंसिल कौन सी है, सबसे बड़ी पेंसिल कौन सी दिख रही है आपको, ब्लू कलर की है, मतलब ए वाली। कौन सी है, ए वाली। फिर then सबसे छोटी कौन सी है, ग्रीन वाली, मतलब सी वाली। और जो मिडिल की है वो कौन सी है, बी वाली, मतलब ऑरेंज वाली। अब यहाँ आपको क्वेश्चंस दे रखा है कि which pencil is the longest, कौन सी पेंसिल लॉन्गेस्ट है, लॉन्गेस्ट मतलब लंबी है। तो यहाँ पे कौन सी लंबी है, ए वाली। तो अपन यहाँ क्या लिखेंगे, ए। क्या लिखेंगे यहाँ पे, ए। अब नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या, which of this is the shortest, मतलब सबसे पेंसिल शॉर्टेस्ट कौन सी है, तो कौन सी है, सी वाली। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, सी। आया समझ में आपको? या अपन ने आज शॉर्टेस्ट और लॉन्गेस्ट पढ़ा। Thank you and have a nice day.